दोस्तों, adani group की बात तो adani group ने किया है बहुत बड़ा फैसला। एएमजी मीडिया में उन्होंने 51 परसेंट की जो बाकी हिस्सेदारी वो भी खरीद ली है। यानी आप समझ सकते हो कि adani group इस समय हथियार डालने को बिल्कुल तैयार नहीं है और उन्होंने काफ़ी बिजनेस है जो एक्वायर किए। इससे पहले उन्होंने रेलवे ई टिकट बुकिंग का जो बिजनेस है वो भी एक्वायर किया है और सीमेंट के बिजनेस में आप देखें तो उन्होंने एक सीमेंट की कंपनी का अधिग्रहण किया। तो इस हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बावजूद भी adani group एक के बाद एक फैसले ले रहे। और जैसे कि सेबी का समय पूरा हो चुका था चौदह अगस्त, लेकिन सेबी ने पंद्रह दिन का और वक्त मांगा, अभी कुछ जांच बाकी रह गई है। तो यहाँ पे आगे क्या जांच के अंदर निकल कर आएगा और डिलॉइट की इस इस्तीफे के बाद आगे की क्या संभावना बन रही है। वैसे तो adani group के शेयरों में काफ़ी गिरावट भी हुई, म्यूचुअल फंड इतनी ज़्यादा खरीदारी नहीं कर रहे, लेकिन क्या वाकई में adani group में इस समय जब स्टॉक बहुत नीचे मिल रहा है क्या दाव लगाना चाहिए? क्योंकि अपनी ऊपरी प्राइस से देखें तो बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट में इस समय स्टॉक मिल रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या adani group में आने वाले इसमें एक शानदार तेजी आ सकती है या फिर भारी गिरावट हो सकती है। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, adani group के बोर्ड ने एएमजी मीडिया नेटवर्क्स के डिजिटल समाचार प्लेटफॉर्म क्विटिलियम बिजनेस में 51 परसेंट की जो स्टेक बाकी थी उसको भी खरीदने के लिए यहाँ पे उस बोर्ड के सदस्य ने उस ज्ञापन के ऊपर हस्ताक्षर कर लिए और बोर्ड ने इसकी मंजूरी दे दी है। अदानी समूह के पास पहले से ही क्विंटल बिजनेस मीडिया में 49 परसेंट की स्टेक थी और अब 51 परसेंट की स्टेक और कंपनी लेने जा रही है, इसके साइन हो चुके हैं। तो ये समझ सकते हो कि 100 परसेंट की हिस्सेदारी अब adani group की हो चुकी है। उस कंपनी में पूरा का पूरा अब जो कंट्रोल होगा वो एएमजी मीडिया के ऊपर adani group का होगा। इससे पहले इन्होंने देख सकते हो कि एनडीटीवी को भी अधिग्रहण किया, उसमें सबसे बड़ी मेजोरिटी स्टेक होल्डर है और आप देख सकते हो कि यह एक बड़ा फैसला आप किया गया है। और इसे मार्च 2022 में अदानी एंटरप्राइजेस की subsidiary company AMG media networks ने अब देख सकते हो कि क्विंटल बिजनेस में मीडिया हिस्सेदारी खरीदने के लिए एंट्री की घोषणा की थी। और इसी साल मार्च में ग्रुप ने बताया कि क्विंटलियम बिजनेस के मीडिया में 49 परसेंट की हिस्सेदारी उन्होंने ले ली है और शेयर समझौतों के मुताबिक forty seven point eight four crore rupees की हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया गया था। इस तरह से मीडिया सेक्टर में adani group का दबदबा बढ़ चुका है और पिछले सितंबर में ही आप देखें तो आप एनडीटीवी का भी अधिग्रहण हुआ था। तो लगातार अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है Adani group. Business news website Bloomberg Quint का संचालन करने वाली क्विंटेलियम बिजनेस मीडिया ने फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में करीब 15.89 करोड़ का टोटल कारोबार किया था। वही 2020-21 में 10.28 करोड़ का कारोबार किया था और 2019-20 में 12.64 करोड़ का कारोबार किया था। तो बिजनेस काफ़ी अच्छा बढ़ा है और आप देख सकते हो कि जो क्वांट डिजिटल मीडिया लिमिटेड के शेयर में भी तेज़ी देखने को मिली थी।
तो ये जो फैसले हैं adani group के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकते हैं, इससे लोगों का रुझान पॉजिटिव बनेगा और निवेशक adani group की तरफ आने के लिए लालायित होंगे। अब आप देखो कि सेबी के लिए 14 अगस्त अंतिम तारीख थी और उस अंतिम तारीख को उन्होंने रिपोर्ट फाइनल नहीं सबमिट की है, बल्कि उन्होंने 15 दिन का वक्त और सुप्रीम कोर्ट से मांग लिया है। तो जैसे कि सुप्रीम कोर्ट में अभी रिपोर्ट पेश करनी थी, लेकिन उन्होंने वहाँ पे समय मांगा है, 15 दिन और मांगे ताकि जांच को पूरी कर सके। और न्यूज़ एजेंसी रॉयटर के मुताबिक आज लीगल फाइलिंग में देखो खुलासा हुआ है कि सेबी का कहना है कि adani group 24 लेन देन की जांच करिए, जिसमें 17 की जांच पूरी हो चुकी है। इसके अलावा सेबी ने बाकी रेगुलेटर विदेशी संस्थाओं से भी आगे की कार्रवाई के लिए जा-, जानकारियाँ मांगी है, जो भी आनी बाकी है। सेबी ने अदानी के पोर्ट्स, पावर और इंफ्रा के कारोबार में विदेशी निवेश की जांच अक्टूबर 2020 से शुरू की थी। ये जांच का विषय था ये था कि adani group में विदेशी कंपनियों का इस्तेमाल अपने कारोबार में किया, इसका खुलासा नहीं किया। अमेरिकी शॉर्ट हिंडनबर्ग रिपोर्ट में भी ऐसे ही आरोप लगाए गए थे और सेबी जांच में ढाई साल पहले से इन्होंने जांच करी थी। सेबी ने अक्टूबर 2020 से जांच शुरू की थी और हिंडनबर्ग ने जनवरी 2023 में अपनी रिपोर्ट पेश की थी। और इस हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद सेबी को अपनी जांच तेज करने के लिए दबाव बनाना पड़ा और उसके लिए उन्होंने तेज़ी से जांच बढ़ानी शुरू की। तो अभी 15 दिन का और वक्त है, देखो अभी सेबी की जांच में क्या निकल के आएगा, उसके बाद में ही यहाँ पे कुछ आगे जो भी स्थिति क्लियर होगी, सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला देगा। इससे पहले देखें तो जो इनके ऑडिटर फर्म है डेलॉइट, उन्होंने देखे तो अदानी एसईजेड के ऑडिटर तौर पर अपना इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने के पहले डेलॉइट ने अमेरिकी शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग के रिसर्च के आरोपों की बाहर से स्वतंत्र जांच नहीं कराने की जो मांग थी वो पूरी नहीं हुई, इसलिए इन्होंने कहा कि जो ये जो डिसीजन है ये हमें पसंद नहीं है। कंपनी ने हालांकि कहा है कि आरोपों का वित्तीय लेखा जोखा से कोई असर नहीं पड़ा है। डेलॉइट के छोड़कर जाने के कारण में बताया कि जो रीज़न बताया वो संतोषजनक नहीं है। Adani ports and special economic zone ने शेयर बाजार को भेजे एक सौ तिरसठ पन्नों के रिपोर्ट में डेलॉइट हॉकिंस के इस्तीफा जो भेजा उसकी रिपोर्ट दी गई है। तो यहाँ पे कंपनी की तरफ से कहा गया कि डेलॉइट के जो अधिकारियों ने बैठक में अदानी समूह की दूसरी लिस्टेड कंपनियों के ऑडिटर रूप में व्यापक ऑडिट भूमिका की कमी पर जो कमी है उस पर चिंता व्यक्त की है। हालांकि फर्म ने ऑडिटर को बताया कि ऐसी नियुक्तियों की सिफारिश करना उसके अधिकार क्षेत्र में नहीं है, क्योंकि अन्य संस्थाएं पूरी तरह से स्वतंत्र है। तो डिलॉइट हमें ऐसा प्रेशर नहीं दे सकते कि हम जाँच किससे करवाएं। तो कुल मिला के देखते तो इससे भी दबाव देखने को मिला अदानी के शेयरों में। लेकिन कुल मिला के सबसे जो बड़ी बात है कि adani group ने यहाँ पे एक बड़ा फैसला और किया है, जैसे कि इन्होंने अदानी डाटा सेंटर के लिए फाइव जी नीलामी में स्पेक्ट्रम लिया है। अब उसकी जो सेकंड इंस्टॉलमेंट की जो डेट थी उस डेट पे उन्होंने उस रकम को अदा भी कर दिया है, यानी 18.94 करोड़ की जो रकम सेकंड इंस्टॉलमेंट जो चुकानी थी वो समय पे उन्होंने चुकाई है। इसके अलावा आकाश अंबानी की तरफ से seven thousand eight hundred sixty four rupees की जियो ने भी रकम चुका दी है।
तो adani group ने सिर्फ अपने बिजनेस के लिए यहाँ पे अदानी डाटा सेंटर के नाम से अगर आप देखें तो इन्होंने अपना 5G के लिए स्पेक्ट्रम नीलामी में लिया है, जिससे अपने जितने अदानी के बिजनेस है, चाहे वो पावर का बिजनेस हो, पोर्ट का बिजनेस हो, उसकी कनेक्टिविटी वो अपनी खुद की चाहते हैं, अपना नेटवर्क चाहते हैं, और इसीलिए इन्होंने नीलामी में 5G की ये सर्विस ली है। लेकिन अभी इन्होंने अभी शुरू नहीं की है। उन्होंने कहा था पिछले डेडलाइन खत्म होने को आ रही, तब भी उन्होंने कहा है कि ट्राई से कि अभी हमें थोड़ा और समय लगेगा, क्योंकि ये मुसीबत आ गई बीच में और इस वजह से यहाँ पे adani group अभी इसमें मामले में डिले हो रहा है। अब देखो कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद में जो म्यूचुअल फंड है उनका रुझान काफ़ी कम हुआ है adani group के शेयरों में। तो यहाँ पे देखो कि adani group में जो निवेश है म्यूचुअल फंड का वो थ्री परसेंट से भी कम है अलग-अलग कंपनियों में। तो म्यूचुअल फंड ने देखे तो adani group की हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद में काफ़ी ज़्यादा अपनी होल्डिंग कम की है। लेकिन देखें जून महीने में देखें तो जो म्यूचुअल फंड की जो बाइंग है वो अदानी ग्रीन, अदानी ट्रांसमिशन और adani enterprises में रही है थोड़ी, और ए ए एल की में कंटिन्यू जुलाई में भी उन्होंने बाइंग की है। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग adani group में पिछले क्वार्टर में कुछ बड़ी थी, लेकिन अभी फ़िलहाल जो देखें तो काफ़ी लो दिखाई दे रही है। जून 2023 के एंड में देखें तो म्यूचुअल फंड की जो होल्डिंग है वो मात्र 1.18% के आसपास है ए ई एल के अंदर, जो स्लाइटली ज़्यादा है, पॉइंट एट सेवन परसेंट की होल्डिंग थी मार्च 2023 में। तो उस हिसाब से देखें तो म्यूचुअल फंड ने इतना ज़्यादा निवेश नहीं किया है। Adani ports and special economic zone की बात करें, जो शेयर होल्डिंग पैटर्न में दिखाई दे रहा है कि जो होल्डिंग थी थ्री परसेंट उससे घट के टू पॉइंट सेवन परसेंट के आसपास गई है, यानी म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग ट्रिम की है। इसके अलावा देखें तो अंबुजा सीमेंट और एसीसी सीमेंट में भी म्यूचुअल फंड की जो होल्डिंग है वो वन परसेंट से भी काफ़ी कम है जून के एंड में। तो कुल मिला के अभी फ़िलहाल म्यूचुअल फंड पूरी तरह से अभी सेटिस्फाइड नहीं है, उनको लग रहा है कि हो सकता है आगे जाके कुछ और मामला गड़बड़ हो, ऐसे में वो सुरक्षित दाव खेलना चाहते हैं और इसीलिए adani group के शेयर में म्यूचुअल फंड की होल्डिंग काफ़ी कम है। और ऐसे में शेयर होल्डर से भी यही सलाह है कि एक बार सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसके बाद में ही म्यूचुअल फंड में नई अपनी पोजीशन बनाए, तब तक फिलहाल वेट एंड वॉच करें, क्योंकि adani group अपनी तरफ से कोशिश पूरे कर रहे, लगातार नए बिजनेस में एंट्री भी कर रहे, अपने जो प्रोजेक्ट है जो अभी रुके उनको पूरा करने की कोशिश भी करें, फंड रेजिंग भी कर रहे। साथ में अगर आप देखें तो बड़े जो फंड हाउस है या फिर जो इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट बैंकर्स है दूसरे वर्ल्ड के, वो भी इस समय adani group के भरोसा करें। लेकिन फिर भी सेबी का जाँच अभी पूरा देखें तो पंद्रह दिन और समय ले लिया है। ऐसे में जो रिपोर्ट आएगी उसके बाद में ही हमें फैसला करना चाहिए, इसलिए वेट एंड वॉच करें। आने वाले समय सब कुछ अच्छा होगा तो फिर adani group के शेयर में एक ज़बरदस्त तेजी का दौर भी शुरू होगा और इसीलिए आपको पंद्रह दिन का और इंतजार करना होगा जब सेबी अपनी रिपोर्ट पेश कर देगी सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.